हेलो एवरीबॉडी, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी लोगों का law wallah के इस अमेजिंग फाउंडेशन बैच पे। मैं हूं इसरा खान, आपकी लॉ मेंटर, और आज के सेशन में हम लोग constitution के अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट कवर करने वाले हैं। आज हम लोग बेसिकली ये डील करने वाले हैं कि यार India के अंदर और जो India के स्टेट्स हैं उनके अंदर क्या हम लोगों के पास फ्रीडम है in the matters relating to trade, commerce और इंटरकोर्स। क्योंकि आर्टिकल 19 1 जी के अंदर हमें पता है कि हमें फंडामेंटल राइट मिला है किसी भी ऑक्यूपेशन से रिलेटेड, किसी भी बिजनेस को करने से रिलेटेड। तो बेसिकली ये जो फ्रीडम है of trade, commerce and intercourse, ये कौन से प्रोविजंस में डील्ड है। और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आप लोगों को बता दूं ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इससे रिलेटेड प्रीलिम्स में Judiciary स्टूडेंट्स को ये पता होना चाहिए कि प्रीलिम्स में और मेंस में भी क्वेश्चन पूछा जाता है। जितने भी बच्चे अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के हैं उनके लिए इसकी कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यूजुअली पता नहीं होता है कि यार ऐसे भी प्रोविजंस constitution के अंदर दिए हुए हैं जहां पे हमें फ्रीडम मिला है of trade, commerce and intercourse. तो जल्दी से अपने डेली टारगेट्स देख लेते हैं और देखते हैं कि आज हम लोग क्या-क्या कवर करने वाले हैं। बेसिकली दोस्तों आज जो है आर्टिकल 301 से लेकर के 307 हम लोग कवर करने वाले हैं। साथ ही साथ हम ये देखेंगे कि ये जो फ्रीडम हम लोगों को मिला है, ये जो फ्रीडम है ना ट्रेड, कॉमर्स और इंटरकोर्स का, टीसीआई, ये जो हमें मिला है क्या ये आ, मतलब एब्सोल्यूट है? Is this absolute? क्या इस पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है? तो बिल्कुल इस पे रिस्ट्रिक्शंस भी लगे हैं और उन सारे रिस्ट्रिक्शंस को आज हम लोग कवर करेंगे। साथ ही साथ बहुत इंपॉर्टेंट केस लॉज, एक केस लॉ आपका याद रखिएगा, अतियाबारी, अतियाबारी टी कंपनी का केस, अतियाबारी टी कंपनी का केस और एक ऑटोमोबाइल कंपनी का केस है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, दोनों ही केसेस जो है इंपॉर्टेंट है, इनको भी हम लोग साथ ही साथ समझेंगे, ठीक है। तो यार एक बार ये देख लेते हैं कि प्रोविजंस कहाँ कहाँ पे दिए हुए हैं। तो आपको ये प्रोविजंस पार्ट 13 के अंदर मिलेंगे। पार्ट 12 हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में कवर कर लिया अच्छे से, और इसके बाद दोस्तों मंडे को हम लोग कवर करने वाले हैं the services under the union and the states, और वो डेफिनेटली लाइव क्लास हमारी होने वाली है ठीक 12 बजे law wallah चैनल पे, तो आप लोग सब लोग ज्वाइन इन करिएगा। बहुत इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रोविजन हम लोग उसमें भी डील करने वाले हैं। तो बेसिकली यहाँ पे आपको मिलेगा trade, commerce and intercourse within the territory of India. सबसे पहले आर्टिकल नंबर 301 बात करता है freedom of trade, commerce and intercourse. Simple section, section है, क्लियर बताता है कि भाई ट्रेड, कॉमर्स और intercourse within the territory of India क्या होगा, फ्री होगा। आर्टिकल 302, यहां से आपको देखने को मिलेगा दोस्तों क्या रिस्ट्रिक्शंस हैं। अब इस ट्रेड, कॉमर्स और इंटरकोर्स पे क्या-क्या रिस्ट्रिक्शंस इंपोज करी जा सकती हैं, ये आपको मिलेगा बेसिकली अंडर आर्टिकल 302 से लेकर के 305 तक की। उसके बाद 303 में आपको मिलेगा restrictions on the legislative power of the union and of the states with regard to trade commerce. 304 में मिलेगा restrictions on trade commerce and intercourse among the states. फिर 305 में आपको मिलेगा saving of existing laws and laws providing for state monopolies. State monopolies से रिलेटेड क्या क्या लॉज हैं ये भी आपको देखने को मिलेगा अंडर आर्टिकल 305। ठीक है, तो इसी को यार आज के सेशन में हम लोग कवर करने वाले हैं। साथ ही साथ 306 समझ लीजिएगा कि भाई वो ओमिटेड है, और 307 में appointment of authority for carrying out purposes of article 301 और 304, तो ये अपॉइंटमेंट ऑफ अथॉरिटी की बात करता है। अब यार अगर हम लोग किसी भी फेडरेशन की बात करें, इंडिया भी एक फेडरल स्टेट है, एक फेडरेशन है, तो हर एक फेडरल स्टेट के अंदर एक अटेम्प्ट किया जाता है कि भाई कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस के माध्यम से, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस के माध्यम से हम ऐसी मतलब इकोनॉमिक फैब्रिक, इकोनॉमिक इक्वालिटी, देखो हर कोई पॉलिटिकल जो है इक्वालिटी की बात करता है, इकोनॉमिक इक्वालिटी की बात नहीं होती है। तो यहाँ पे हर एक फेडरेशन के अंदर ये एक प्रयास करता है कि भाई इकोनॉमिक इक्वालिटी हो। और यहाँ पे इकोनॉमिक फैब्रिक, फैब्रिक का मतलब ये है कि एक ऐसा इकोनॉमिक हम एक नेचर क्रिएट करके रखें अपनी कंट्री के अंदर, और उससे क्या होगा, जितने भी लोकल बैरियर्स है ना, बैरियर्स क्या, कोई भी अड़चन अगर आ रही है उस इकोनॉमिक एक्टिविटी में, आपके ट्रेड, कॉमर्स और इंटरकोर्स के अंदर कोई भी अगर बाधा आ रही है तो उसको हम हटा सके, एक ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट हो, right, to remove the impediments in the way of interstate trade and commerce and thus to make the country as one single economic unit. तो हर फेडरेशन ये एम करती है कि भाई जितनी भी बाधाएं हैं, जितने भी बैरियर्स हैं उनको हटाया जाए और पूरी कंट्री एक इकोनॉमिक यूनिट, एक इकोनॉमिक यूनिट जो है वो बन जाए। साथ ही साथ सो that यहाँ पे क्या है, बेटरमेंट के लिए आप ये देखो, so that the economic resources of that various units may be utilized to common advantage of all. हर एक की कॉमन एडवांटेज, यानी कि जो इकोनॉमिक एक्टिविटी कर रहा है उससे जो भी निकल के आ रहा है, हर एक नागरिक जो उस देश में रह रहा है उससे कम से कम उसको कुछ एडवांटेज तो मिले, कोई फायदा तो हो। तो बेसिकली यही चीजें जो हैं इसके अंदर डेल्ट हैं और इसी को हम लोग पढ़ने वाले हैं। अब यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्या था दोस्तों, आर्टिकल 301 से लेकर के 307 को फ्रेम करने का, बनाने का क्या ऑब्जेक्ट था? तो यहाँ पे जो हमारे constitution मेकर्स थे, जो फ्रेमर्स थे indian constitution के, वो इस बात से पूरी तरह से जागरूक थे। दे न्यू कि भाई हमें कोई ऐसे प्रोविजंस डालने हैं जहां पे ये इकोनॉमिक बैरियर्स को हटाने की हम बात करें, जहां पे हमें ये बता सकें कि पूरा भारत एक इकोनॉमिक यूनिट होगा, free trade, commerce and intercourse हम प्रोवाइड करेंगे। ठीक है, इंपॉर्टेंस, उनको इंपॉर्टेंस पता थी for maintaining the economic unity of the Union of India. साथ ही साथ एक इंपॉर्टेंट चीज, free movement, free movement and exchange of goods throughout the territory of India was essential for the economic unity of the country. यहाँ पे क्या सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि भाई free movement and exchange of goods mainly क्या डील करा जाता है, इकोनॉमिक एक्टिविटी होती क्या है। अगर आपसे पूछा जाए कि भाई इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या है, तो आप क्या सिंपली क्या जवाब दोगे? भाई इकोनॉमिक एक्टिविटी में क्या है, या तो भाई सेल और परचेज हो रहा है, सेल और परचेज किस चीज का, गुड्स का, सर्विसेज का। पहले क्या हुआ करता था दोस्तों, पहले हुआ करता था बार्टर सिस्टम, अब क्या है, अब आप देखोगे मॉनेटरी, मॉनेटरी मनी के थ्रू हम जो है, आ, ये जो एक्सचेंज होता है गुड्स एंड सर्विसेज का, है ना। तो बेसिकली यही सारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज होती हैं। ऑल द कमर्शियल एक्टिविटीज इसी के अंदर आती हैं। कमर्शियल एक्टिविटीज, भाई कुछ आप कोई शॉप खोले हो, आप बिजनेस कर रहे हो, आप ट्रेड कर रहे हो, यही सारी जो है एरिया आपके इकोनॉमिक एक्टिविटी का होता है। ये बेसिकली इतना ज्यादा कंफ्यूजिंग नहीं होता है। ये क्या होता है, ये डे टू डे एक्टिविटीज जो होती है ना, डे टू डे एक्टिविटीज के ऊपर बेस्ड होता है, आपको ये समझ के चलना है। तो बेसिकली तो इंडिया के लिए ये एसेंशियल था for economic unity of the country which alone could sustain the progress of the country. भाई हमारी कंट्री की प्रोग्रेस उस टाइम पे रिक्वायर्ड थी जब constitution बन रहा था, उस टाइम पे हमें ये चाहिए था कि हम ऐसे प्रावधान डालें constitution के अंदर जो हमारे constitution को या हमारी कंट्री को नीचे की तरफ नहीं बल्कि ऊपर की तरफ बढ़ाएँ, right. Thus the main object of Article 301 was obviously to break down the border barriers, यानी कि स्टेट्स के अंदर यूजुअली आप देखो, अगर आप पहले देखो constitution जब फ्रेम लिया, इंडिपेंडेंस इंडिया को नहीं मिला, या इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट के टाइम पे भी आप देखोगे स्टेट किस प्रकार डिवाइडेड थे, प्रिंसली स्टेट्स अलग थे, part A, part B, part C, part D में चार तरह से स्टेट्स डिवाइडेड थे, और जो इंडियन यूनियन में ज्वाइन करना चाहता था वो ज्वाइन कर सकता था। ये सारी चीजें अपनी अलग-अलग चल रही थी। तो यहाँ पे बहुत सारे दोस्तों, बहुत सारे बॉर्डर बैरियर्स थे, ठीक है। उन पर्टिकुलर स्टेट्स में जो बॉर्डर्स क्रिएटेड थे वहाँ पे बहुत सारे बॉर्डर बैरियर्स थे between the states, and to create one unit, वो बॉर्डर बैरियर्स हम हटाएँ और एक यूनिट बनाएँ with a view to encourage the free flow, streamline, मतलब ये स्ट्रीमलाइन करें कि भाई ट्रेड और कॉमर्स जो होगा स्टेट्स के बीच में क्या होगा, फ्री होगा, ठीक है, throughout the territory of India. यही बेसिक, अ, दोस्तों, बेसिक ऑब्जेक्ट यही था। अब आर्टिकल 301 क्या कहता है? constitution का आर्टिकल 301 एक जनरल प्रोविजन है, ठीक है, एक डिक्लेरेटरी प्रोविजन है। Article 301 of the constitution of India declares that trade, commerce and intercourse throughout the territory of India shall be what? Shall be free. Simply ये कहता है, ठीक है।
साथ ही साथ बेस्ड ऑन सेक्शन 92, ये इंपॉर्टेंट चीज है आप लोगों के लिए जानने की कि भाई ये यूनिक चीज है कि ये फीचर हमने कहाँ से बोरो किया। We have borrowed this feature from the Australian constitution. Australia के constitution से हम लोग ने बोरो करा section 92 of Australian Constitution, which say, says that trade and commerce and intercourse among the states, whether by means of internal carriage, ocean, navigation, shall be absolutely free. लेकिन यहाँ पे जो India के अंदर जो freedom of trade, commerce and intercourse की बात करी गई है वो ऑस्ट्रेलियन constitution से थोड़ा सा वाइड है और बड़ी रेंज है उसकी, उसका एस्पेक्ट और ज्यादा बड़ा है। But the freedom of in India is wider than that in Australia under section 92, while section 92 refers to interstate trade only. Article 301 includes both interstate किस एस्पेक्ट में, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के constitution में सिर्फ और सिर्फ interstate trade commerce intercourse की बात करी गई है, लेकिन अगर हम लोग आर्टिकल 301 की बात करें तो वहां पे interstate trade as well as intrastate trade, यानी कि स्टेट के अंदर जो भी ट्रेडिंग हो रही है, जो भी कमर्शियल एक्टिविटीज वो हो रही हैं, वो भी इंक्लूडेड है, और एक स्टेट दूसरे स्टेट के साथ अगर कोई ट्रेडिंग या कोई कमर्शियल एक्टिविटी कर रहा है वो भी इंक्लूडेड है। ठीक है, that it imposes a restriction on the legislative powers of both parliament and state legislatures. तो basically interstate and intrastate, that is within the territory of the state trade and commerce, that is it imposes a restriction on the legislative power of both the parliament and the state legislature या state legislative assemblies. ठीक है, अब ये चीज आपको याद रखनी है, in India the constitution itself lays down restrictions on article 301। The restrictions are contained in 302 से 305 जो अभी मैंने आप लोगों को बताया। ठीक है, अब ये देखो, this is necessary because no freedom is absolute. भाई रिस्ट्रिक्शंस तो लगाए जाएंगे। Article 301 applies not only to interstate, ये अभी मैंने आपको बता दिया, इंटरस्टेट, साथ ही साथ यहाँ पे intrastate trade commerce and intercourse. The freedom guaranteed by article 301 is freedom from from all restrictions. सारे रिस्ट्रिक्शंस, जितने भी रिस्ट्रिक्शंस हैं उससे आर्टिकल 301 क्या होगा, फ्री रहेगा। लेकिन पार्ट 13 के अंदर ही जो रिस्ट्रिक्शंस दिए गए हैं, यानी कि आर्टिकल 302 से लेकर के 305 तक के जो रिस्ट्रिक्शंस दिए गए हैं वो तो इम्पोज करे जाएंगे। ठीक है, except those which are provided for, for in the other provisions of part, uh, 12, that is article 302 से लेकर के 305। ठीक है, अब देखिए, freedom under article 301 can not be taken away by an executive action. किसी भी एग्जीक्यूटिव एक्शन से, यानी कि सरकार कोई ऑर्डर पास कर रही है अगर, तो उससे आप ये फ्रीडम नहीं छीन सकते हैं। Restrictions from which the freedom is guaranteed should be such restrictions. अब ये जो रिस्ट्रिक्शन लगा रहे हो आप आर्टिकल 302 से लेकर के 305 में हम लोग अभी पढ़ेंगे, वो रिस्ट्रिक्शंस जो होने चाहिए वो रीजनेबल होने चाहिए। भाई यहाँ पे जो भी गारंटी कर रहे हो आप restriction, restrictions from which the freedom is guaranteed should be such restrictions as are directly and immediately restricting the free flow of movement. यानी कि अगर जो भी गुड्स एंड सर्विसेज हैं, ठीक है, गुड्स एंड सर्विसेज हैं और इन गुड्स एंड सर्विसेज का फ्री फ्लो, इनका फ्री फ्लो जो है वो गारंटीड है। गारंटीड है कहाँ पे? आर्टिकल 301 के अंदर ये गारंटी किया है। अब अगर मान के चलो कोई गवर्नमेंटल ऑर्डर आता है, ठीक है, कोई गवर्नमेंट ऑर्डर आया मान के चलो, और उस गवर्नमेंट ऑर्डर में ये लिखा हुआ है कि भाई अगर आप state of UP, state of UP से आ, कोई गुड्स जो हैं आपके स्टेट ऑफ राजस्थान जा रहे हैं, अगर ये गुड्स जो हैं ये स्टेट ऑफ राजस्थान जा रहे हैं मान के चलो, और इन पे टैक्स लग जाएगा सिर्फ और सिर्फ इस कारण से क्योंकि ये बॉर्डर से क्रॉस कर रहे हैं, सिर्फ इस कारण से कि क्रॉस किया और तुरंत टैक्स लग जाएगा, सिर्फ इस वजह से कि एक स्टेट से लेकर के दूसरे स्टेट तक के जा रहे हैं और यहाँ पे आपके टैक्स लग जाएगा। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे क्या कहा गया है, कहा यह गया है कि they should be the restrictions are as directly and immediately, तुरंत ही रिस्ट्रिक्ट कर रहे हो आप, आपका ऐसा रिस्ट्रिक्शन इंपोज कर रहे हो कि वो फ्री फ्लो जो है ना वो, uh, of trade, commerce and intercourse, goods and services का free flow directly and immediately restrict हो रहा है, तुरंत ही आप रिस्ट्रिक्शन इंपोज कर रहे हो भैया। ये नहीं कि आप देखो कि किस प्रकार के गुड्स हैं, अगर इन, इन गुड्स के ऊपर किसी कारण के वजह से यहाँ पे टैक्स लगाया जाता है तब कोई बात है, लेकिन सिर्फ इस वजह से कि वो बॉर्डर क्रॉस कर रहे हैं, किसी और स्टेट में लाए कर रहे हैं, और अगर आप टैक्स लगा रहे हो तो ये जो है ये डायरेक्ट, ये टेस्ट है एक्चुअली कि ये फ्री फ्लो, अ, मतलब अलाउ किया जा रहा है या नहीं अलाउ किया जा रहा है। ये फ्री फ्लो का टेस्ट है और टेस्ट को क्या कहोगे आप, that it, it, it should not be directly and immediately restricting the free, free flow of the goods and services. ठीक है, अब अगर हम लोग बात करें ट्रेड, Commerce, Intercourse, मैं बहुत बार बोल चुकी हूँ क्या मतलब क्या होता है। देखो द वर्ड ट्रेड, अगर हम लोग ट्रेड के मतलब की बात करें, मींस बाइंग और selling of goods, while the term commerce का मतलब क्या होता है, ऑल फॉर्म्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, जैसे कि किस तरह से कमर्शियल एक्टिविटीज, अ, मतलब आप किस तरह से कॉमर्स कर पाओगे actually, it is, uh, through the means of transportation. और ट्रांसपोर्टेशन किस प्रकार का, लैंड तीन प्रकार का होता है, एयर एंड वाटर, इस तीन प्रकार के, अ, ट्रांसपोर्टेशन जो है वो कमर्शियल एक्टिविटीज के अंदर आ जाएँगे। साथ ही साथ द वर्ड इंटरकोर्स, इंटरकोर्स का मतलब क्या होता है, it means movement of goods from one place to another. तो बेसिकली ये तीन शब्दों का मतलब है। दस the word trade, commerce and intercourse covers all kinds of trades, basically सारी ही एक्टिविटीज इसके अंदर आती हैं which are likely to come under the nature of commerce. या फिर अगर आप बात करो किसी भी बिजनेस से रिलेटेड, तो ये सारी चीजें इकोनॉमिक एक्टिविटीज के अंदर आती हैं, ट्रेड, Commerce And Intercourse. ठीक है, अब आगे आइए, अब यहाँ पे हम लोग बात करेंगे, थोड़ा सा रिलेटेड है, ठीक है, ये लिंकिंग प्रोविजन है आपका, it is linking to article तीन सौ एक, तो nineteen one G, very important. Article nineteen one G also guarantees to citizens the right to practice any profession, carry on any trade or business. But, but while Article 19(1)(g confers a fundamental rights on the citizens to carry on any trade, business, etc., Article 301 confers only a statutory right. तो यहाँ पे आर्टिकल 19(1)(g के अंदर हमें एक फंडामेंटल राइट मिली है और आर्टिकल 301 के अंदर हमें जो मिला है वो है स्टैट्यूटरी राइट। तो basically the right under article 19(1)(g can only be claimed by citizens, but the right under article 301 can be claimed by anyone. तो बेसिकली क्योंकि यहाँ पे क्या है, बेसिक डिफरेंस देखिए आप लोग, बेसिक डिफरेंस दोस्तों ये है कि यहाँ पे सिटीजन्स और नॉन सिटीजन्स का मेन डिफरेंस है। अब ये जो राइट है आर्टिकल 301 के अंदर, हो सकता है यहाँ पे कोई फॉरेनर हो या किसी और देश का आदमी हो जो रह रहा हो, ट्रेडिंग कर रहा हो और प्रॉपर सर्टिफिकेशन उसको मिला हो, सारे लाइसेंसेस उसने पास कर लिए हो और वो ट्रेडिंग बिजनेस एक्टिविटीज करता हो, तो क्या वो भी रोक लगा देंगे आप? नहीं लगाएँगे। लेकिन हाँ, वो अगर आर्टिकल 19(1)(g के लिए अपनी फ्रीडम को एक्सरसाइज करना चाहे कि मेरी फंडामेंटल राइट है, तो वो उसको नहीं मिला है, क्योंकि वो सिर्फ और सिर्फ सिटीजन्स ऑफ इंडिया को मिला है। ये आपको याद रखना है, ठीक है। आगे आ जाओ। अब ये कुछ पॉइंटर्स है दोस्तों जिससे आपको ये कॉन्सेप्ट और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। A purely regulatory and compensatory law can not be regarded as violative of the freedom of trade commerce. यहाँ पे उन्होंने कहा कि अगर कोई ऐसा law है, अगर कोई ऐसा इनैक्टमेंट है जो कॉम्पनसेटरी है या कोई ऐसा इनैक्टमेंट है जो रेगुलेशंस ले डाउन करता है कि ये प्रोसीजर आपको फॉलो करना होगा, तो वो आप नहीं कहोगे कि तुरंत ही भाई ये freedom of trade and commerce के वॉयलेटिव है। साथ ही साथ कहा गया such laws are intended merely to regulate the trade and commerce, procedure बताते हैं, they tend to facilitate and not to restrict. ये रिस्ट्रिक्ट नहीं करते हैं, रिस्ट्रेन नहीं करते हैं यार, एक प्रॉपर स्टैंडर्ड ले डाउन करते हैं और वो स्टैंडर्ड हर किसी को फॉलो करना होता है। Very very important. Measures as traffic regulations, licensing of vehicles, charging for the maintenance of roads, marketing and health regulation, price control, economic and social planning, prescribing minimum wages, and purely they are purely regulatory measures. अगर कोई ऐसे ट्रेड की एक्टिविटीज जो भी बिजनेस से रिलेटेड आपकी एक्टिविटीज हैं, जहां पे कहा जाए कि भाई आप हर एक का इंश्योरेंस करा लीजिए, या आप प्राइस जो रेगुलेशन है जो मार्केट में प्राइस है उसके अकॉर्डिंग रखिए, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, तो अल्टीमेटली किसके लिए है ये? सिटीजन्स ऑफ इंडिया के लिए, जो लोग भारत के अंदर रह रहे हैं उनके लिए है, और एक्चुअली क्या है, ये एक स्टैंडर्ड ले डाउन करता है कि भाई ये नहीं कहा जाएगा कि फला स्टेट के अंदर ये चल रहा है या किसी और से हमको डिस्क्रिमिनेट किया गया, ये तो नहीं होगा। तो एक स्टैंडर्ड है जो सबको फॉलो करना है, तब आप ये नहीं कहोगे कि यहाँ पे आपके Freedom Of Trade, Commerce And Intercourse के ये वॉयलेटिव है, ठीक है। A law which levies a tax or toll for the use of a road or a bridge is not a barrier. अब हम लोग जाते हैं, जैसे मैं ही ट्रैवल करती हूँ, दिल्ली टू लखनऊ जाती हूँ, तो वहां पे अगर टोल्स पड़ते हैं, अब हम ये कहें कि भाई टोल्स जो है हमारे Freedom Of Trade, कॉमर्स और इंटरकोर्स पे जो है बाधा डाल रहे हैं, तो ये हम नहीं कह सकते हैं। कोई भी टोल लग रहा है, कोई भी टैक्स लग रहा है for the use of a road, अब हम यूज करेंगे ना आगरा एक्सप्रेसवे को, तो अगर टोल्स पड़ते हैं तो हम वहां पे पेमेंट करेंगे और फिर उसको हम यूज करेंगे, ठीक है। Is not a barrier or a burden on trade, but in reality it helps the free flow of trade by enabling the provisions of more convenient and less expensive route. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, अब यहाँ पे एक लीडिंग केस लॉ जो मैंने अभी आपसे स्टार्टिंग में डिस्कस किया था, Atiabari tea company versus state of Assam का केस है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे क्या हुआ था दोस्तों, यहाँ पे आसाम टैक्सेशन एक्ट ऑफ 1954 को चैलेंज किया गया था on the ground that it was violative of article 301. The petitioner carried on the business of growing tea and exporting it to Calcutta via Assam. अब वहां पे जब उन्होंने एक्सपोर्ट किया तो तुरंत ही उनके ऊपर टैक्स लगा दिया गया। While passing through Assam, the tea was liable to tax under the said act, इस एक्ट के अंदर। तो बेसिकली यहाँ पे इसी को चैलेंज किया गया। The act was therefore void. तो कोर्ट ने क्या कहा? कोर्ट ने कहा कि ये जो एक्ट है ये वॉइड है। The court said the taxes may and do amount to restrictions if they are directly and immediately restricting trade. In this instant case, इस केस में क्या हुआ? The tax undoubtedly affected the free flow of trade. A tax may in certain cases directly or immediately restricting hamper the flow of the trade, but every imposition of tax does not do so. उन्होंने कहा इस केस में, इस केस में तो जो टैक्स लगाया जा रहा था वो free flow of the goods and services उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन डाल रहा था, लेकिन हर केस में ऐसा नहीं होगा। हर केस में अगर टैक्स इंपोज किया जा रहा है तो हम फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसेस देखेंगे उस केस के क्या हैं, उसके बाद अकॉर्डिंगली हम डिसाइड करेंगे। Every case must be judged on its own facts and its own settings of times and circumstances. तो अतियाबारी टी कंपनी में आसाम टैक्सेशन एक्ट ऑफ 1954 को इनवैलिड और वॉइड डिक्लेयर किया गया। उसी तरह से एक और केस देखिए, state of Mysore versus Sanjeevaiah. Government made a rule under the Mysore Forest Act 1900 banning the movement of forest produce. Forest produce के जो मूवमेंट था उसका ट्रेड, कॉमर्स और इंटरकोर्स जो था बिटवीन सनसेट एंड सनराइज, यानी कि जब सूरज उग रहा है और सनराइज, सनसेट, अ, नहीं, सूरज जब ढल ढल रहा है, सनसेट के बाद और सनराइज के बीच में आप, अ, बेसिकली ये ट्रेड नहीं कर सकते हैं। Supreme Court held the rule as void. Supreme Court ने कहा ये रूल वॉइड है as it was not a regulatory, ये कोई रेगुलेशन तो था नहीं, but it was restrictive measure which infringe the right guaranteed under article 301। आप देखोगे हम लोग के यहाँ क्या कहा जाता है कि भाई रात में सफर मत करो। रात में सफर क्यों ना करो? क्योंकि ट्रक्स चलने लगते हैं। अब ट्रक्स क्या करते हैं, ट्रक, ट्रक्स अपना घूमने फिरने थोड़ा ना निकलते हैं, वो ट्रेड कॉमर्स और इंटरकोर्स के लिए निकलते हैं। तो यहाँ पे आप कह रहे हो कि अगर सनसेट हो रहा है उसके बाद आप ट्रैवल ही नहीं कर सकते हो, आप ट्रेडिंग ही नहीं कर सकते हो, तो ये तो डायरेक्ट एंड इमीडिएट आप रिस्ट्रिक्शन लगा रहे हो ना, लगा रहे हो कि नहीं लगा रहे हो? तो यही चीज जो है बहुत इंटरेस्टिंग है और इसी चीज को मना किया गया इस मैसूर, अ, फॉरेस्ट एक्ट के ऑर्डर को, ठीक है। उसके बाद Automobile Transport Limited versus State of Rajasthan, one of the दोस्तों leading case law, one of the leading case law on the point of freedom of trade, commerce and intercourse. अब देखो, the state government imposed a tax on the on the alt motor vehicles used and kept within the state of Rajasthan. This was challenged by the petitioner. Court held the tax as valid as they were only regulatory measures imposing compensatory taxes for facilitating trade, commerce and intercourse. अब यहाँ पे क्या हुआ, ऑटोमोबाइल के केस में कोर्ट ने क्या कहा कि ये जो टैक्स है ये वैलिड है, और किस ग्राउंड पे कहा, इस ग्राउंड पे कहा कि ये सिर्फ और सिर्फ रेगुल-, रेगुलेटरी मेजर्स ले डाउन कर रहा है। यहाँ पे बेसिकली जो भी कॉम्पनसेटरी टैक्सेस हैं इसलिए ले डाउन कर रहा है ताकि जो ट्रेड है वो फैसिलिटेट कर सके और जो है एक free flow of trade, commerce and intercourse हो सके। तो यहाँ पे तो वैलिड डिक्लेयर कर दिया। एक और केस लॉ है दोस्तों, एक और केस लॉ है यहाँ पे B R enterprises versus state of UP का। जो आप जानते हो ना लॉटरी टिकट, माला माल वीकली में क्या हुआ था, लॉटरी टिकट के चलते कितना कुछ हो गया था, तो उस लॉटरी टिकट से रिलेटेड ये केस है। Petitioner had challenged the validity of Lotteries Regulation Act 1998 passed by the Parliament. The state of Uttar Pradesh has passed, had passed an order banning lotteries of other state by virtue of power entrusted under section 5 of the, of the Lotteries Act. Supreme Court ने क्या कहा यहाँ पे? सुप्रीम कोर्ट ने कहा the lotteries contains an element of chance. यहाँ पे क्या है, यहाँ पे किस्मत चल गई तो हो गया, तो there is a chance, उसमें लॉटरीज में चांस का खेल है, ठीक है, element of chance and there can not therefore be trade and commerce as contemplated by article 301। तो उन्होंने कहा ये लॉटरी टिकटिंग का जो सिस्टम है ना, ये 301 के अंदर नहीं आएगा क्योंकि इसके अंदर एक एलिमेंट ऑफ चांस है कि भाई किस्मत चल गई तो आपकी लॉटरी निकल गई, तो इसीलिए ये आपका ट्रेड कॉमर्स के अंदर काउंट नहीं होगा। Um, of the constitution. This element of chance makes a lottery, क्या लॉटरी को क्या बनाता है, गैम्बलिंग, गैम्बलिंग के अंदर आ जाती है लॉटरी, तो ये ट्रेड कॉमर्स ऑफ इंटरकोर्स के अंदर नहीं आएगा। अब अगर हम लोग इन सारे केस लॉज को सम अप करें दोस्तों, अगर इन सारे केस लॉज को हम सम अप करें तो यहाँ पे निकल के आएंगे कुछ पॉइंटर्स और उन पॉइंटर्स को हम डिस्कस कर लेते हैं। Article 301 assures freedom of trade interstate as well as intrastate trade of commerce and intercourse. Trade, commerce and intercourse have the widest connotation, यानी कि बहुत वाइड, उनका स्कोप बहुत वाइड है, and take in the movement of goods and person. तभी तो मैंने ये कहा कि अगर हम लोग टोल टैक्स दे रहे हैं, मूवमेंट ऑफ गुड्स भी आता है उसके अंदर और पर्सन्स भी आता है। The freedom is not only from the laws enacted in the exercise of the power, सिर्फ लॉज से रिलेटेड नहीं है यहाँ पे जो लेजिस्लेटिव एंट्रीज जो दी गई हैं रिलेटेड टू ट्रेड कॉमर्स, यानी कि जो सेवेंथ शेड्यूल के अंदर, जो सेवेंथ शेड्यूल के अंदर जो एंट्रीज दी गई है ना, वहां तक की नहीं लिमिटेड है, but also all laws including tax laws. अगर टैक्स से रिलेटेड भी लॉज हैं, अगर वहां पे भी रिस्ट्रिक्शन लगाया जा रहा है, कई बार टैक्स लॉज के अंदर आप कुछ ना कुछ गुड्स को मेंशन कर देते हो कि इस पे टैक्स लगाया जाएगा, तो वो भी इसके अंदर इंक्लूडेड होगा। Only those laws whose direct and immediate, कुछ भी याद रखना है ना दोस्तों, तो आप इसमें एक चीज अपने कॉन्सेप्ट के लिए याद रखिएगा कि यहाँ पे जो टेस्ट दिया गया ना, वो डायरेक्ट एंड इमीडिएट टेस्ट दिया गया था और वो अतियाबारी टी कंपनी में दिया गया था, ठीक है। Only those laws whose direct and immediate effect to inhibit or restrict the freedom of trade or commerce will come under the mischief of Article 301. Uh, laws which are merely regulatory या कॉम्पनसेटरी uh, जो है वो टैक्स लगा रहे हैं, तो वो जो है हेंस इंटेंडेड टू फैसिलिटेट, उनको ये माना जाएगा कि वही आपके जो ट्रेड Commerce And Intercourse की जो राइट है ना, फ्रीडम है ना, उसको फैसिलिटेट कर रहे हैं, यानी कि उसको सप्लीमेंट कर रहे हैं, ना कि उसको रिस्ट्रिक्ट कर रहे हैं, ठीक है। अब दोस्तों हम लोग बात करेंगे रिस्ट्रिक्शंस की। आर्टिकल 301 जो कि एक जनरल सेक्शन है, जनरल सेक्शन है और फ्रीडम को ले डाउन करता है, उसके ऊपर क्या रिस्ट्रिक्शन लगाए गए हैं ये देखते हैं। तो सबसे पहले आर्टिकल 302 के अंदर Parliament's power to regulate trade commerce in the public interest. Public interest में कौन कर सकता है? पार्लियामेंट कर सकती है। Parliament may by law impose such restrictions on the freedom of trade, commerce और intercourse between one state and another or within any part of the territory of India as may be required in public interest. Parliament ऐसा कर सकती है। The question whether a restriction imposed by the parliament by law is in public interest or not is justifiable issue, यानी कि इसके ऊपर चर्चा करी जा सकती है, ये डिबेटेबल इशू है और इसको डिसाइड कौन करेगा ये देखिए, parliament has given, Parliament has been given the sole power to decide what restrictions can be imposed in the public interest as authorized by Article 302. It has been held that the restrictions imposed on the movement of grain under the Defense of India rules are in the interest of general public. यानी कि अगर ग्रेन्स, यानी कि खाना, कोई भी ग्रेन हो सकता है, राइस हो सकता है, वीट हो सकता है, ग्रेन्स का अगर आप देखोगे ट्रांसपोर्ट हो रहा है, अगर उसका ट्रेड हो रहा है डिफेंस ऑफ इंडिया रूल्स के अंदर, तो ये जो it has been held the restriction imposed on the movement, अगर उसके मूवमेंट पे रिस्ट्रिक्शन इंपोज किया जा रहा है तो ये कहा जाएगा, ये कहा जा सकता है कि वो इंटरेस्ट ऑफ जनरल पब्लिक के अंदर है। ये एक एग्जाम्पल दिया गया है, ठीक है। आगे आ जाओ। साथ ही साथ power of parliament under article 302 is limited by article 303 sub clause 1. Article 303 sub clause 1 provides that parliament shall not have the power to make any law giving any preference to any one state over another by virtue of any entry relating to trade and commerce in any of the list in the seventh schedule. Simply ये कह रहा है कि यहाँ पे पार्लियामेंट की ये पावर नहीं होगी कि एक स्टेट को, मान के चलो स्टेट ऑफ गुजरात को प्रेफरेंस दे रहा है ओवर स्टेट ऑफ महाराष्ट्र, तो वो ये नहीं कर सकता है अपनी यूनियन लिस्ट के अंदर जो पावर दी गई उसको एक्सरसाइज करके, या कॉन्करेंट लिस्ट में उसके पास पावर है, या स्टेट लिस्ट के पास भी कई सारे मैटर्स में पार्लियामेंट की पावर होती है लॉ बनाने की। तो parliament shall not have the power to make any law giving any preference to one state over another by virtue of any entry relating to trade and commerce in any of the list. लेकिन साथ ही साथ, साथ ही साथ इसके एक पॉइंटर को आपको याद रखना है, but under clause 2 of this article if the parliament, parliament may however discriminate, यहाँ पे ये राइट दिया गया है पार्लियामेंट को कि वो चाहे तो वो डिस्क्रिमिनेट कर सकती है among the states if it is declared by a law. अगर किसी लॉ में ये डिक्लेयर किया गया है कि it is necessary to do so for the purpose of dealing with a situation arising from scarcity of goods in any part of the territory of India. <coughs> Sorry, किसी स्टेट के अंदर अगर मान के चलो किसी स्टेट के अंदर चावल की खेती हुई और बर्बाद हो गई, चावल नहीं है उसके पास, तो वहां पे क्या है आप देखोगे स्केरसिटी हो गई चावल की, या आप मान के चलो किसी और रॉ मटेरियल की स्केरसिटी हो गई, तो यहाँ पे पार्लियामेंट के पास पावर है कि but under clause 2 of this article parliament may however discriminate among states. तो यहाँ पे अगर स्टेट ऑफ यूपी के पास वीट की, चावल की और अन्य गुड्स की अगर स्केरसिटी का मतलब क्या होता है, स्केरसिटी का मतलब क्या होता है दोस्तों, ये याद रखिएगा, किसी चीज की कमी हो जाना, वो चीज होना ही नहीं, खत्म हो जाना, ठीक है। किसी चीज, कोई चीज अगर लिमिटेड अमाउंट में है आपके पास या इट इज फिनिश्ड, खत्म ही हो गई है, तो ये हो जाती है scarcity of goods in any part of the territory of India. The question whether there is a scarcity of good in any part of India is for the parliament to decide. अब उस, उस जगह पे scarcity of good है या नहीं है कौन डिसाइड करेगा, ये पार्लियामेंट ही डिसाइड करेगा, ठीक है।
आगे आइए, अब देखिए, अब यहाँ पे आर्टिकल 304 ए क्या कहता है, states power to regulate trade and commerce. Article 304 A empowers the state to impose any tax on goods imported from other state if the similar goods in that state are subject to similar tax, so as not to discriminate between the goods so imported and the goods manufactured, manufactured or produced in the state. अब मान के चलो यूपी के अंदर, यूपी के अंदर अगर हम लोग बात करें मुरादाबाद की, if you talk about Moradabad, तो मुरादाबाद का क्या फेमस है? ब्रासवेयर फेमस है, ब्रासवेयर फेमस है। तो अब ये क्या कह रहा है, ये ये कह रहा है कि अगर राजस्थान के अंदर, राजस्थान के अंदर जो ब्रासवेयर है ना, जो ब्रासवेयर है, मान के चलो उसके ग्लासेस जो हैं, उसके ग्लासेस, पानी पीने वाले ग्लासेस राजस्थान में जो है वो अच्छे बनते हैं, और वो मुरादाबाद में उसकी डिमांड हो गई और मुरादाबाद, मुरादाबाद में वो इंपोर्ट किए जा रहे हैं, इंपोर्ट किए जा रहे हैं from, from Rajasthan, from Rajasthan which is another state. तो वो ये कह रहा है कि मुरादाबाद के अंदर जो ब्रासवेयर, जो ब्रासवेयर, जो भी प्रोडक्ट बन रहा है ब्रासवेयर का, उसके ऊपर, उसके ऊपर जो ड्यूटी लगती है, जो टैक्स लगता है, देखिए, uh, to impose any tax on goods imported from other state if the similar goods in the state are subject to similar tax so as to not discriminate. अगर यहाँ पे टैक्स इंपोज किया जाता है, अगर इसको एक्सपोर्ट करेंगे और कोई इंपोर्ट कर रहा है तो सिमिलर अमाउंट ऑफ टैक्स जो है वो लगाया जा सकता है, सिमिलर टैक्स जो है वो लगाया जाएगा। और यहाँ पे आपको ये याद रखना है किस लिए, so as to not discriminate. यहाँ पे डिस्क्रिमिनेट नहीं करोगे आप उस गुड से जो आप इंपोर्ट कर रहे हो और उस गुड को जो आप अपनी वहाँ मैन्युफैक्चर कर रहे हो। ये यहाँ पे मैन्युफैक्चर हो रहा है, ये यहाँ पे मैन्युफैक्चर हो रहा है और यहाँ पे ये क्या कर रहे हैं, यहाँ से इंपोर्ट कर रहे हैं। तो ऐसे केसेस में वो टैक्स जो जनरली लगाया जा सकता है वो आप लगाओगे, ठीक है। सिंपली ये बात कर रहा है ये, so as to not discriminate from the goods manufactured और produced in that state. Law imposed on sale tax on imported tobacco, but locally produced tobacco was not subject to such sale tax. The court invalidated the tax as dis-, discriminatory. तो अगर एक एग्जाम्पल आप लो जहाँ पे sales tax law, the law imposed sales tax on imported tobacco, कहीं से टोबैको अगर इंपोर्ट करी जा रही है, आंध्र प्रदेश से मान के चलिए टोबैको इंपोर्ट करी जा रही है स्टेट ऑफ यूपी में, तो वहाँ पे law के अकॉर्डिंग, स्टेट ऑफ यूपी के law के according sales tax import, imported tobacco पे हम लगाएँगे, but locally produce tobacco was not, जो हम प्रोड्यूस कर रहे हैं उसके ऊपर कोई टैक्स नहीं लग रहा है, was not subject to such sales tax, the court invalidated the tax. ये जो टैक्स इंपोज कर रहे हो आप इसके ऊपर, इंपोर्टेड टोबैको के ऊपर, वो इनवैलिड होगा, वो इनवैलिड होगा, ठीक है।
Clause 2 of this article authorizes the state to impose such reasonable restrictions on the freedom of trade. अभी तक 301 क्या कह रहा है? कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं होगा, फ्रीडम होगा ट्रेड, कॉमर्स और इंटरकोर्स, इट विल बी फ्री, ठीक है। और restrictions on the freedom of trade, commerce and intercourse as may be required in the public interest. यहाँ पे कंडीशन ये है कि नो बिल और amendment for this purpose can be introduced in the legislature of a state without the previous sanction of whom. तो यहाँ पे फ्रीडम, अ, तभी जो होगा आप कर पाओगे रिस्ट्रिक्शन, तब तक कि प्रेसिडेंट का आपको सैंक्शन नहीं मिलता है, ठीक है। So basically such reasonable restriction on the freedom of trade, commerce and intercourse as president के यहाँ पे सैंक्शन लेके आप बिल उसके अकॉर्डिंग पास कराओगे। So a law passed by a state to regulate the interstate trade commerce must satisfy the following three conditions under article 304 B. ये 3 होगा, ठीक है। सबसे पहले previous sanction of the president must be obtained, सबसे पहले कंडीशन। उसके बाद the law must be in public interest में भाई law होना चाहिए। अभी तक रट रहे हो पब्लिक इंटरेस्ट, पब्लिक इंटरेस्ट, पता चला पब्लिक इंटरेस्ट ही मिसिंग है। तीसरी बात, the restrictions imposed by such a law must be reasonable, ठीक है। So par-, parliament has been vested with wide powers to regulate trade commerce. The state powers is subordinate to the parliamentary regulatory measures. तो यहाँ पे आप एक चीज नोट डाउन कर लेना दोस्तों, यहाँ पे पार्लियामेंट की जो पावर है ना वो स्टेट की पावर से ज्यादा है, ठीक है। पार्लियामेंट की पावर स्टेट की पावर से ज्यादा है। A state cannot enact regulatory laws without the sanction of the president. तो यहीं पे जो है, यहीं पे आप देखो कि किस प्रकार, किस प्रकार स्टेट जो है, स्टेट यहाँ पे सबऑर्डिनेट, ऐसे मैटर्स में सबऑर्डिनेट रोल जो होता है स्टेट का हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे प्रेसिडेंशियल, प्रेसिडेंशियल आपका, अ, ये सैंक्शन चाहिए होता है ना, प्रेसिडेंशियल सैंक्शन के चलते, ठीक है। Uh, sanction of the president in the, uh, Atiabari case, the state, uh, the state tax on the movement of goods was held to be invalid also on the ground that it was passed without the previous sanction of the president. तो यहाँ पे इसी कारण उसको इनवैलिड डिक्लेयर किया गया था, क्योंकि वहां पे प्रेसिडेंशियल जो सैंक्शन था ना वो मिसिंग था, ठीक है। अब नेक्स्ट आ जाइए सेविंग ऑफ एग्जिस्टिंग लॉज। तो आर्टिकल 305 सेविंग ऑफ एग्जिस्टिंग लॉज के बारे में बताता है और यहाँ पे ये कहता है in the laws providing for state monopolies. एक स्टेट मोनोपोलीज की यहाँ पे बात करी गई। मोनोपोली का मतलब क्या है कि उस स्टेट में मेरी मोनोपोली रहेगी, मेरे अलावा यहाँ पे कोई भी ट्रेड नहीं करेगा, कॉमर्स नहीं करेगा और इंटरकोर्स नहीं करेगा। So far as the president may by order otherwise direct, अगर प्रेसिडेंट अपने ऑर्डर में कुछ और बता रहा है तब बात अलग है, लेकिन यहाँ पे मोनोपोली रहेगी उस स्टेट की, ठीक है। Article 19 was amended by the Constitution First Amendment Act in order to take out such state monopolies, हटाने के लिए उन स्टेट मोनोपोलीज को out of the purview of Article 19 1G.
A law introducing such state monopoly, कोई भी ऐसा law जो किसी भी स्टेट की मोनोपोली को, मोनोपोली का मतलब क्या है, मेरा ही राज रहेगा, मेरा ही शासन रहेगा उस मैटर में, ठीक है। Such state monopoly have to be justified before the courts as being in the public interest. तो अगर कोई भी ऐसा law है जो स्टेट मोनोपोली को कह रहा है कि इस पर्टिकुलर, मान के चलो स्टेट ऑफ आंध्र प्रदेश में सिर्फ और सिर्फ स्टेट ऑफ आंध्र प्रदेश में ही ये गुड या ये सर्विस जो है सिर्फ स्टेट ऑफ आंध्र प्रदेश में मिलेगी, तो ये क्या है, ये रिस्ट्रिक्शन लगा रहे हो, ये law पास कर रहे हो आप। <clears throat> तो यहाँ पे क्या कहा गया कि बेसिकली ऐसा कोई law जो है वो पब्लिक इंटरेस्ट में है या नहीं है, तो इसका एक, एक पूरा स्कैनर के थ्रू आपको गुजरना पड़ेगा अंडर आर्टिकल 301 और as amounting to be reasonable under article 306 B of the constitution. तो it has to be first justify तो करो कि ये करेक्ट है कि नहीं, it has to be justified. But the Constitution Fourth Amendment now makes existing laws and future laws providing for state monopolies in trade immune from the attack on the ground infringement of Article 301 और 303। तो बेसिकली आर्टिकल, um, uh, जो अमेंडमेंट एक्ट था ना, फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट, उसके अकॉर्डिंग अब ये जो स्टेट मोनोपोली के ऊपर रीजनेबल होना चाहिए है, जस्टिफिएबल होना चाहिए, क्या जस्टिफाइड है या नहीं, तो वो भी एक ग्राउंड जो है वो हटा दिया गया है। तो अब स्टेट मोनोपोली चाहे तो वो भी हो सकती है। कुछ लॉज को सेव किया जाता है आर्टिकल 305 के अंदर, और आर्टिकल 306 जो है वो ओमिटेड है। सिंपली आर्टिकल 307 हमारा बच रहा है दोस्तों। Article 307 empowers the parliament, uh, to appoint such authority as it considers appropriate for carrying out purposes of Article 301, 302, 303 और 304 के अंदर अगर किसी अथॉरिटी को उनको अपॉइंट करना है तो वहां पे it can confer on such authorities powers and duties as it thinks necessary. और यहाँ पे किसकी पावर होगी दोस्तों, प्रेसिडेंट की नहीं होगी, यहाँ पे पार्लियामेंट जो है उसके ऊपर स्पेसिफिकली जो है law बना सकता है, ठीक है। तो बेसिकली दोस्तों यही सारी चीजें थी जो हम लोगों को जाननी थी। आ, हमारे आर्टिकल नंबर 301 से लेकर के 307 तक की, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसी अकॉर्डिंग इसको प्रिपेयर कर लीजिए। केस लॉज जो हैं वो भी उसी अकॉर्डिंग आपको याद रखने हैं। तो I think इसी के साथ हमारा आज का सेशन जो है वो समाप्त होता है। हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में लाइव क्लास लेने वाले हैं, आपको याद रखना है। मंडे को हमारी क्लास होने वाली है services under the union and the state. साथ ही साथ जो भी CLAT अचीवर्स के स्टूडेंट्स हैं, अब ये याद रखें कि भाई क्वेश्चन नंबर तो कम हो गया है, लेकिन आपको लगातार जो है आपका constitution जो है मजबूत कर लेना है, क्योंकि कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आपका, अ, छूटना नहीं चाहिए, ठीक है। So all the best to all the students जो भी तैयारी कर रहे हैं। मिलते हैं मंडे को, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए। Take care and good bye.